नमस्कार, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. मकर राशि पृथ्वी तत्व की राशि है और स्वामी आपका स्वयं शनि है। हिंदू नववर्ष की शुरुआत हो चुकी है। शनिवार के दिन यानी 6 अप्रैल से हिंदू नव संवत दो हज़ार छिहत्तर की। और आपको तो पता ही है कि नए साल की शुरुआत जिस दिन से होता है वो ग्रह पूरे साल डोमिनेट करता है, प्रभावी रहता है। शनिदेव इस वर्ष के राजा हैं और मंत्री रहेंगे सूर्यदेव। शनिदेव जो कर्मों का फल देते हैं और मकर राशि वाले के स्वामी हैं। दो हज़ार छिहत्तर अब वर्ष जो हमारे हिंदू धर्म का नया साल है, ये जो नया वर्ष है, पूरे वर्ष शनिदेव का प्रभाव रहेगा। और आप जो शनिदेव की राशि हैं तो यहाँ पर क्या होगा, शनिदेव अपने ही घर में तो आपको मालामाल करेंगे ही, क्योंकि लोग जब भी कोई काम करता है ना तो खुद के घर को पहले भरता है, तो उसी प्रकार आप मकर राशि वालों का झोली पहले भरेंगे। इस वर्ष जितना सफलता आपको मिलने की चांसेस है उसके अनुसार आपको धार्मिक भी रहना होगा, यानी अन्याय दूर से, से दूर रहना होगा, गलत आदतों से दूर रहना होगा, तभी अच्छा होगा, क्योंकि शनिदेव न्याय के देवता हैं। हम बात कर रहे हैं मकर राशि जिनके स्वामी स्वयं शनि है और जो दो हज़ार छिहत्तर नव संपत्ति के राजा हैं। और मकर राशि वालों पर यहाँ पर क्या होता है ना कि शनिदेव आपको जुड़वाते हैं, यानी जोड़ने का काम करते हैं, चाहे वो धन संबंधी मामले हो, रिश्ते संबंधी मामले हो या कोई और मामले हो। और वैसे भी मकर राशि के लोग धन कमाने के लिए बहुत परिश्रम करते हैं, बिना धन के इनको चैन मिलता ही नहीं, और धन आता रहे इसके लिए आपको शनिदेव के जो आराध्य हैं, जैसे कि शनिदेव डरते हैं हनुमान जी से, उनकी शरण में रहें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, उससे क्या होगा, हनुमान जी की भी कृपा मिलेगी, शनिदेव की कृपा तो मिलनी ही है। ये जो नया साल आ रहा है दो हज़ार छिहत्तर, जैसे हमने टॉपिक रखा है, इस वर्ष आपको शनिदेव सब कुछ देंगे। सबसे पहले तो दाम्पत्य का सुख मिलेगा, प्रसन्नतापूर्वक आपका ये समय बीतेगा और वैवाहिक जीवन में जो भी परेशानियां हैं वो दूर होंगी, लव लाइफ भी बेहतर होंगी, पर यहाँ पर चीट मत कीजिएगा एक दूसरे को। विद्यार्थियों के लिए खासकर जो उच्च शिक्षा के लिए बाहर जाना चाह रहे हैं, विदेश जाना चाह रहे हैं, वो विदेश जा सकते हैं, उनके लिए अच्छा वक्त है। हालांकि शनि शनि की साढ़े साती चल रही है, पर ये साढ़े साती के प्रभाव जो है ये 2019 में जुलाई अगस्त से धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएगा प्रभाव। उसके बाद से आपके जीवन में जो ऊंचाइयां हैं वो आनी शुरू हो जाएगी, आप जो चाहेंगे वो पूरी तरह से प्राप्त कर पाएंगे। और 24 जनवरी 2020 के बाद आपकी ज़िंदगी पूरी तरह से एक आरामदायक मोड में आ जाएगी, यानी वहाँ से आपका संघर्ष बहुत कम हो जाएगा या नहीं के बराबर ही रहेगा। हम बात कर रहे थे विद्यार्थियों की, और विद्यार्थियों के लिए अगर आप जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो फिर कस के लग जाइए, समय अच्छा है। जब समय बलवान हो तो मेहनत भी बहुत करना चाहिए, आपको सफलता हंड्रेड परसेंट मिलने की संभावना बन रही है।
साथ ही आपका अगर भूमि संबंधी कोई कार्य आप करते हैं, भूमि या फिर आप चाहते हैं अपना घर हो, भूमि भवन का सुख मिले, तो ये समय अच्छा है। पैतृक संपत्ति भी मिलता दिख रहा है, यानी कर्म के फल देने वाले शनिदेव भूमि संबंधी मामलों से भी आपको लाभ देंगे। और खासकर मकर राशि वालों को लोहा, कोयला, पेट्रोलियम और फैक्ट्री इंडस्ट्री वाला व्यवसाय बहुत सूट करता है, या इस क्षेत्र में आप जॉब करते हैं तो आपके लिए तरक्की के रास्ते लगभग तय हैं खुलने। दोस्तों, शनि देव मालिक का मतलब क्या होता है? शनि ही आपको व्यवसाय देंगे, वही नौकरी देंगे, और इस शनि वाले क्षेत्र में अगर आप जॉब करते हैं, व्यवसाय करते हैं, तो आप अधिक उन्नति करते हैं। और शनिदेव का आधिपत्य है भूमि पर, यानी अगर आप कृषक हैं तो आपकी उन्नति होगी। अगर आप भूमि से निकलने वाली सामान के व्यापारी हैं, जैसे कि कोयला है, पेट्रोलियम है, माइनिंग है, ये सभी चीज़ों में आपको जितने भी चीज़ें आप उसमें जोड़ सकते हैं, गैस वगैरह सब कुछ आता है, तो इन सभी चीज़ों में आपको सफलता बहुत ज़्यादा देने वाले हैं शनिदेव। संयम से काम लीजिएगा और अपने से जो आपके नीचे हैं, अंदर काम करते हैं, उनका सम्मान सम्मान करते रहें, तभी शनिदेव भी आप पर मेहरबान ज़्यादा हो पाएंगे, क्योंकि शनिदेव न्याय देखते हैं, असहायों का सहायता करते हैं। तो शनिदेव की विशेष कृपा आप पर बरसेगी और जो भी आपके लिए आपने प्रयास करना है वो करते रहें, उसका फल आपको जरूर मिलेगा। जितना ज़्यादा मेहनत करेंगे उतना ज़्यादा फल आपको मिलता चला जाएगा। दोस्तों याद रहे, अगर आप व्यापारी हैं तो अपने व्यापार स्थल पे शिव जी का तस्वीर जरूर रखिएगा, क्योंकि शिव जी तो सर्वे सर्वा हैं, सर्वज्ञ हैं, उनके ही सभी उनके शरण में आने से तमाम ग्रह भी शुभ फल देने लगते हैं। तो आपको शिव जी को तस्वीर जैसे आपने पूजा स्थल पर रखा तो रोज़ सफ़ेद फूल उन्हें प्रेम से अर्पित करें, एक भी अर्पित करें, नहीं है तो मानसिक रूप से बनाकर आप उन्हें अर्पित कर दें। आप फिर देखिए आपकी जीवन कैसे एक तेज गति से चलने लगती है। धैर्य रखिएगा और आपको फल इसका जरूर मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको जुड़वाएंगे, जोड़ते रहेंगे। हम फिर मिलेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।